हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR study inter में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए economics यानी कि अर्थशास्त्र के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का तैयारी करते हैं। आपको बता दें कि आज यह इस वीडियो सीरीज का तीन नंबर वीडियो है। इस तरह का दो वीडियो ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं, तो जो लोग अभी तक इस दो वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर के जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि यह दो वीडियो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चले दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। पिछले क्लास में हम लोग जो है 40 क्वेश्चन तक डिस्कशन किए थे, तो आज आपका जो वीडियो है वो 41 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट होगा। और अगर अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और अगर इस वीडियो के नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है तो उसको दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में घंटी का निशान आएगा, उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आगे आने वाला सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए जो है सबसे पहले जो है क्वेश्चन को देखते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। फर्स्ट जो आज का क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि एमपीसी का मान होता है, एमपीसी का मान कितना होता है यह आपको बताना है, ठीक है। तो इकतालीस का सी ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल ही सही होगा, डैट मीन्स जीरो से अधिक किंतु एक से कम होता है, यह आप याद रखेंगे। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है बयालीस नंबर पूछा जा रहा है, यदि एमपीसी बराबर जीरो पॉइंट फाइव हो तो गुणांक के होगा, तब जो है गुणांक के का वैल्यू कितना होगा यह आपको बताना है, ठीक है। तो बयालीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो आपका सी होगा, डैट मीन्स दो होगा। कितना होगा? दो होगा, यह आप याद रखेंगे। नेक्स्ट आप देखेंगे, हल्का छोटा कर लेते हैं, तैंतालीस नंबर क्वेश्चन को देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। पूछा रहा है कि यदि एमपीसी बराबर जीरो पॉइंट पाँच और आरंभिक विनियोग एक सौ करोड़ हो तो अर्थव्यवस्था में कुल आय में वृद्धि होगी। अर्थव्यवस्था में के कुल आय में कितना वृद्धि होगा? तो तैंतालीस का आपको बता दें कि सी ऑप्शन जो है सही होगा, क्योंकि 200 करोड़ का जो है वृद्धि होगा, क्योंकि 0.5 जो है वो दो के बराबर होता है, ठीक है। नेक्स्ट आप देखेंगे चौवालीस नंबर क्वेश्चन को पूछ रहा है कि अवस्फीतिक अंतराल किसकी माप बताता है। अवस्फीतिक अंतराल जो है वो किसकी माप बताता है यह आपको बताना है। तो चौवालीस का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन से होगा, न्यून मांग की, यह आप जो है याद रखेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम की बेहतर तैयारी के लिए अगर अभी तक आप हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर कमेंट बॉक्स में दोनों जगहों पर लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप लोग जो मोबाइल ऐप को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। या नहीं तो आप लोग सिंपली प्ले स्टोर से भी सर्च कर सकते हैं। प्ले स्टोर पर सर्च करेंगे LGR Study App तो सबसे ऊपर में ही मेरा सभी ऐप आ जाएगा, तो जो भी आपके काम का ऐप होगा वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन को देखेंगे, पूछा जा रहा है कि न्यून मांग कि निम्नलिखित में कौन सी विशेषताएं हैं। न्यून मांग जो होता है उसका विशेषता क्या है यह आपको बताना है। तो 45 का यहाँ पर आपका जो है सी ऑप्शन आपका सही होगा, that means ए और बी दोनों, क्योंकि न्यून न्यून मांग की जो विशेषता होती है ए जो आपका दिया गया है सामूहिक मांग का स्तर पूर्ण रोजगार स्तर के लिए आवश्यक सामूहिक मांग से कम होता है, यह भी विशेषता ठीक है। और दूसरा जो है वो है सामूहिक मांग पूर्ण रोजगार के लिए आवश्यक जो है सामूहिक पूर्ति से कम होता है, यह भी आपका क्या है बिल्कुल ही सही आंसर है। तो सी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, ए और बी दोनों। नेक्स्ट आपका जो छियालीस नंबर क्वेश्चन है पूछ पूछा जा रहा है न्यून मांग के उत्पन्न होने के निम्नलिखित में कौन से कारण हैं। न्यून मांग किसके कारण उत्पन्न होता है, ठीक है, यह आपको बताना है। तो छियालीस का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, उपयुक्त सभी के कारण, क्योंकि देश में कुल मुद्रा पूर्ति में अगर कमी आ जाए तो न्यून मांग का जो स्थिति उत्पन्न होता है। या फिर दूसरा देख सकते हैं कि बैंक दर में वृद्धि से जो है निवेश मांग की <clears throat> निवेश मांग में कमी भी इसका कारण हो सकता है। तीसरा है करो, करो that means tax जो होता है, टैक्स में वृद्धि के परिणाम स्वरूप व्यय योग एवं आय एवं जो है उपभोग मात्रा में कमी जो है, ये सभी के सभी कारण है न्यून मांग का। तो आपका डी ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही होगा। नेक्स्ट देखेंगे आप सैंतालीस नंबर क्वेश्चन को, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है, कौन सा स्टेटमेंट, कौन सा कथन जो है चारों में सही है। तो सैंतालीस का आपको बता दें कि जो सही आंसर होगा, सैंतालीस का जो सही आंसर होगा वो डी होगा, क्योंकि आपको बता दें कि ये तीनों के तीनों जो कथन है वो सही है। फर्स्ट जो कथन है आपको बता रहा है कि मांग की कमी के कारण रोजगार के स्तर में कमी आ जाएगी, सही बात है, अगर मांग कम हो जाए तो रोजगार भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। दूसरा है कि न्यूटन मांग के कारण देश के कीमत स्तर में कमी आएगी, ये भी बात सही है। तीसरा है कि न्यूटन मांग के कारण उत्पादन का स्तर भी क्या होगा, घट जाएगा, मांग घटेगा तो उत्पादन तो घटेगा ही घटेगा। तो तीनों ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही होगा, तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आप अड़तालीस नंबर क्वेश्चन को देखिए, पूछा जा रहा है कि पूर्ण रोजगार के आगे को, पूर्ण रोजगार के आगे को सामूहिक मांग तथा पूर्ण रोजगार वाली दिक मांग के अंतर को व्यक्त करता है। तो अड़तालीस का जो आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, यानी कि स्फीतिक अंतराल के द्वारा इसे क्या किया जाता है, व्यक्त किया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे आप जो आपका उनचास नंबर क्वेश्चन है, आंतरिक मांग उत्पन्न होने के निम्नलिखित में कौन से कारण हैं। आंतरिक जो मांग होते हैं वो किस कारण से उत्पन्न होते हैं, ठीक है। तो उनचास का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन से होगा, उपयुक्त सभी के कारण, क्योंकि अगर क्या हो जाए सामाजिक व्यय में वृद्धि हो जाए तो भी मांग बढ़ सकता है, मुद्रा में की पूर्ति में वृद्धि हो जाए, मतलब मुद्रा अगर किसी के पास अधिक हो जाए किसी भी आंतरिक क्षेत्र में तो भी आपका जो मांग है वो बढ़ जाएगा।
करों में वृद्धि, करों में कमी हो जाए, मतलब टैक्स अगर कम किया जाए तो फिक्स है कि मांग में क्या हो जाएगा, वृद्धि हो जाएगा। इस तरह से आपका डी ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही होगा। नेक्स्ट आप देखेंगे 50 नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि अवस्फीतिक अंतराल की दशाएं हैं। अवस्फीतिक अंतराल का जो दशा है वो आपको क्या करना है, बताना है। तो 50 का जो सही आंसर होगा डी होगा, इनमें से कोई नहीं आपका बिल्कुल ही सही आंसर होगा, तो आपको ऑप्शन देखने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट देखेंगे आप इक्यावन नंबर क्वेश्चन को, बोला जा रहा है कि केंद्रीय बैंक अर्थव्यवस्था में आर्थिक स्थिरता प्रदान प्राप्त करने के लिए मौद्रिक नीति द्वारा निम्नलिखित में किसे नियंत्रित, किसे नियंत्रित किया जाता है। केंद्रीय बैंक जो होते हैं, आपको यह भी पता होना चाहिए कि भारत का केंद्रीय बैंक क्या है। तो आपको पता होना चाहिए कि भारत का केंद्रीय बैंक जो आरबीआई है, RBI that means reserve bank of India जो है भारत का केंद्रीय बैंक है। और यहाँ पर आपको बताना है कि केंद्रीय बैंक अर्थव्यवस्था में आर्थिक स्थिति प्राप्त करने के लिए मौद्रिक नीति द्वारा निम्नलिखित में से किसे नियंत्रित किया जाता है। तो आपको बता दें कि इक्यावन का जो सही आंसर होगा वो डी होगा, इनमें से सभी का, क्योंकि मुद्रा की पूर्ति हो या फिर ब्याज दर हो या फिर मुद्रा की उपलब्धता हो, सभी के द्वारा इसे ठीक किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आप देखेंगे बावन नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि केंद्रीय बैंक निम्न में किसके द्वारा जो है मात्रात्मक साख पर नियंत्रण रखता है। तो यहाँ पर बावन का जो सही आंसर होगा वो डी होगा, क्योंकि बैंक दर हो या फिर खुले बाजार की क्रियाएं हो या फिर नगद कोष अनुपात में परिवर्तन हो, ये सभी के द्वारा जो है नियंत्रण रखता है। तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही होगा। नेक्स्ट देखेंगे आप तिरपन नंबर क्वेश्चन को। क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि गुणात्मक साख नियंत्रण के अंतर्गत निम्नलिखित में किसे शामिल किया जाता है। गुणात्मक साख नियंत्रण के अंतर्गत किसे शामिल किया जाता है। तो तिरपन का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन से होगा, उपयुक्त सभी को शामिल किया जाता है। पहला जो आपका ऑप्शन है ऋणों की सीमित आवश्यकताओं में परिवर्तन करके। नेक्स्ट है कि साख में साख की जो है राशिंग राशन राशनिंग करके। नेक्स्ट है कि प्रत्यक्ष कार्यवाही करके भी इसका जो है आ, जो है नियंत्रण जो है किया जाता है, अंतर्गत इसको नियंत्रण किया जाता है। नेक्स्ट आप चौवन नंबर क्वेश्चन को देखिए, पूछा जा रहा है जैसा कि आप देख सकते हैं कि न्यून मांग को ठीक करने के लिए निम्नलिखित में कौन से मौद्रिक उपाय किए जा सकते हैं। न्यून मांग को ठीक करने के लिए कौन सा जो है मौद्रिक उपाय आप कर सकते हैं, यह आपको बताना है। ठीक है, तो चौवन का डी ऑप्शन सही होगा इनमें से सभी, क्योंकि बैंक दर में कमी कर दीजिए या फिर खुले बाजार में प्रतिभूतियों की प्रतिभूतियां खरीद करके भी आप ठीक कर सकते हैं, या नहीं तो नगद कोष अनुपात को कम करके भी आप जो है इसे ठीक कर सकते हैं। नेक्स्ट पचपन नंबर क्वेश्चन है, अस्फीतिक अंतराल को ठीक करने के लिए प्रमुख राजकोषीय उपाय कौन से हैं? अस्फीतिक अंतराल को आपको ठीक करना है तो राजकोषीय, प्रमुख राजकोषीय उपाय कौन से हो सकते हैं यह आपको बताना है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन में सरकार इसके लिए क्या कर सकती है, ठीक है। तो पचपन का डी ऑप्शन सही होगा, क्योंकि सरकार जो है सार्वजनिक व्यय में कटौती कर सकता है, जो सार्वजनिक जगहों पे खर्च किया जा रहा है उसमें कटौ कमी कर देगा, करों में वृद्धि कर देगा मतलब टैक्स बढ़ा देगा। तीसरा क्या कर सकता है तो सार्वजनिक ऋणों में वृद्धि कर देगा, सार्वजनिक जितने भी ऋण आ रहे हैं, ऋण जो लिए जा रहे हैं उसमें क्या कर देगा, वृद्धि कर देगा, ठीक है। इस तरह से क्या किया जा सकता है तो उससे जो है ठीक कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे आप छप्पन नंबर क्वेश्चन को, पूछा जा रहा है कि अस्फीतिक अंतराल को ठीक करने के लिए प्रमुख मौद्रिक उपाय कौन से हैं, यह आपको बताना है। तो छप्पन का डी ऑप्शन यहाँ पर सही होगा, जो है इनमें से सभी, क्योंकि बैंक दर में वृद्धि करके भी आप कर सकते हैं, खुले बाजार में प्रतिभूतियां बेच करके भी आप कर सकते हैं, या फिर नगद कोष अनुपात में वृद्धि करके भी आप कर सकते हैं। नेक्स्ट संतावन नंबर जो क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि यदि अर्थव्यवस्था में आय का संतुलन स्तर पूर्ण रोजगार के स्तर से पहले निर्धारित हो जाता है तब इसे कहा जाता है, तब इसे क्या कहते हैं? तो संतावन का जो सही आंसर होगा वो ए होगा, तब उसे हम कहते हैं न्यून मांग की दशा, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे आप अंठावन नंबर क्वेश्चन को, क्वेश्चन के द्वारा जो है आपसे पूछा जा रहा है कि किन्स ने, किसने तो किन्स ने अर्थव्यवस्था में न्यून मांग की दशा को किस नाम से पुकारा है? तो अंठावन का जो सही आंसर होगा वह आपका बी होगा, दैट मीन्स अपूर्ण रोजगार संतुलन के नाम से उन्होंने क्या किया, इसको पुकारा है। नेक्स्ट आप देखेंगे उनसठ नंबर क्वेश्चन को, पूछा जा रहा है कि व्यापार चक्र के उत्पन्न होने के निम्नलिखित में कौन से कारण हैं? तो उनसठ का सी ऑप्शन आपका सही होगा, ए और बी दोनों कारण है, क्योंकि अस्फीतिक दशाएं हो या फिर अस्फीति जो है अवस्थितिक दशाएं हो, तो यहाँ पर जो ए ऑप्शन है वो है अवस्थितिक दशाएं हो या फिर अस्फीतिक दशाएं हो, दोनों यहाँ पर शामिल होते हैं। नेक्स्ट जो आपका साठ नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहा है कि न्यून मांग को ठीक करने के निम्न में कौन से उपाय हैं, निम्न में कौन से उपाय हैं न्यून मांग को ठीक करने के, ये आपको बताना है। तो साठ का सी ऑप्शन होगा, बी और सी दोनों, क्योंकि राजकीय उपाय या फिर मौद्रिक उपाय दोनों किए जा सकते हैं। आज के लिए इतना ही रखते हैं। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइए, और अगर अभी तक आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। और इस चैनल को अगर अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं और अगर इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का लाल रंग का बटन दिख रहा है तो उसको दबा करके सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में घंटी का निशान आएगा उस पर भी दबा दीजिएगा और ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाला सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए अगर अभी तक आप हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के जरूर जो है मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। नहीं तो सिंपली आप लोग प्ले स्टोर पर सर्च करेंगे LGR Study App तो मेरा सभी ऐप आ जाएगा। तो उसमें से जो भी आपके काम का ऐप होगा वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए।